कैफ एट आज के लेक्चर का आगाज़ करते हैं। लेक्चर 61 आज के लेक्चर में हम होम असाइनमेंट डिस्कस करेंगे और दो नए कंसेप्ट डिस्कस करेंगे। जैसा कि शायद प्रीवियस लेक्चर में मैंने आपके साथ शेयर किया था कि टर्म टेस्ट के दिन में हम कोशिश करेंगे कि आपके ऊपर जो फ्रेश लेक्चर है इसका बर्डन कम हो, यानी हम नई चीज़ें पढ़ेंगे ज़रूर, अपनी आगे बढ़ते जाएंगे, लेकिन बर्डन कम, ताकि आप अपना ज़्यादा फोकस टर्म टेस्ट के ऊपर कर सकें। तो इसलिए मैंने सिर्फ दो छोटे से एरिया सेलेक्ट किए हैं आज नए कंसेप्ट के तौर पे। इसके अलावा हम प्रीवियस केस स्टडीज़ की प्रैक्टिस करेंगे। हम आज के जो एरियाज़ हैं कैश और ट्रेड पेबल्स है, और मैं चाह रहा हूँ लेक्चर में थोड़ा सा तरतीब चेंज कर लें। हम जो कंसेप्ट हैं वो पहले कवर कर लेते हैं और फिर इसके बाद केस स्टडीज़ की तरफ चलेंगे। कंसेप्ट छोटे हैं, जल्दी कवर हो जाएंगे। लेकिन इससे पहले प्रीवियस लेक्चर में से कोई क्वेश्चन पूछना चाहते हो तो पूछ लीजिए। कोई क्वेश्चन?
सर बैंक कंफर्मेशन लेटर में है कि check that the bank has answered all the questions.
जी जी
तो सर इसके अलावा कौन से क्वेश्चन होते हैं बैंक?
जी, स्टूडेंट का क्वेश्चन है कि बैंक कंफर्मेशन के प्रोसीजर में कहीं एक जगह पे लिखा हुआ है check whether bank has answered all the questions. तो बैलेंस, क्लोजिंग बैलेंस कंफर्म के अलावा और क्या क्वेश्चंस होते हैं जो हम बैंक से पूछ सकते हैं? देखिए क्वेश्चंस और भी बहुत से हो सकते हैं। बैंक में से क्लोजिंग बैलेंस तो हम पूछते ही हैं, इसके अलावा कुछ अदर इंफॉर्मेशन भी हम बैंक से ऑब्टेन कर सकते हैं। जैसे क्या बैंक से कोई क्लाइंट ने लोन लिया हुआ है, अगर कोई लोन लिया हुआ है, आपको पता है तकरीबन प्रैक्टिस में हर कंपनी ने बोरिंग की होती है, लोन लिया होता है, तो लोन लिया हुआ है तो उसका रीपेमेंट शेड्यूल क्या है ताकि हम करंट नॉन करंट की क्लासिफिकेशन कर सके, उसका इंटरेस्ट रेट क्या है ताकि हम इनकम स्टेटमेंट में इंटरेस्ट एक्सपेंस देख लें सही रिकॉर्ड हुआ कि नहीं हुआ, उस पर चार्जेस वगैरह कौन से सिक्योरिटीज के तौर पे कौन से एसेट दिए गए हैं ताकि हम उसका डिस्क्लोजर अगर इंश्योर करना है वो कर सकें। इसके अलावा भी और बहुत सी इंफॉर्मेशन है जो हम बैंक कंफर्मेशन लेटर के जरिए से बैंक से कंफर्म कर सकते हैं। तो एक बड़ा असूल अपने जहन में रख लीजिए, बड़ा असूल कि जब हम कंफर्मिंग पार्टीज को, कंफर्मिंग पार्टीज से मुराद बैंक्स, डेटर्स, क्रेडिटर्स हैं, कंफर्मिंग पार्टी को कंफर्मेशन लेटर सेंड करते हैं तो सिर्फ क्लोजिंग बैलेंस कंफर्म नहीं करते, बल्कि हो सके तो अदर इंफॉर्मेशन भी कंफर्म कर सकते हैं। क्लियर हो गया जी? इसकी एक एग्जांपल मैंने दे दी। अगर आप इस सवाल का मजीद डिटेल में जवाब पढ़ना चाहते हो तो आप लर्निंग ऑब्जेक्ट, सॉरी, ये चैप्टर 14 भी आइए, चैप्टर 14 में लास्ट लर्निंग ऑब्जेक्टिव होगा, लर्निंग ऑब्जेक्टिव 7, ठीक है। फ्री टाइम में कभी भी, आजकल परसों जब भी आपको फ्री टाइम मिले तो ये पढ़ लीजिएगा लर्निंग ऑब्जेक्टिव 7। हाँ जी, ये आपको लर्निंग ऑब्जेक्टिव चैप्टर 14 का लर्निंग ऑब्जेक्टिव 7 आपको क्या बता रहा है कि जब हम किसी भी कंफर्मिंग पार्टी को कंफर्मेशन लेटर सेंड करते हैं तो क्लोजिंग बैलेंस के अलावा और क्या-क्या इंफॉर्मेशन उसे कंफर्म करवा सकते हैं। क्लियर जी मेरे भाई? ठीक है, मेरी सजेशन है कि जरूर पढ़िएगा ताकि जब चैप्टर 14 की तरफ हम पहुंचे तो उसमें आपको आसानी हो। एक दफा पढ़ लीजिए, कोई चीज समझ आई आ गई, नहीं समझ आई ना कोई प्रॉब्लम नहीं, टेंशन नहीं लेनी, बस पढ़ लेना एक दफा रीड करना। और कोई क्वेश्चन?
अच्छा, एक स्टूडेंट ने, अ, अ, पॉइंट हाईलाइट किया, उन्होंने कहा सर एग्जामिनर कमेंट्स में एक जगह पे लिखा हुआ है कि कुछ वर्ड्स होते हैं इंश्योर, वेरीफाई, कंफर्म, तो एग्जामिनर ने कमेंट्स में लिखा है स्टूडेंट इनको केयरलेसली कैजुअल वे में यूज करते हैं, तो ये इसका क्या मतलब है और इसमें फ़र्क क्या है? देखिए मैं आपको कहना क्या चाह रहा हूँ, मैं दो प्रोसीजर आपके सामने रखता हूँ। अ, क्वेश्चन ये आया, क्वेश्चन फर्ज कीजिए किसी ने पूछा बताइए इन्वेंट्री में, इन्वेंट्री में एनआरवी के सब्सटेंटिव प्रोसीजर बताइए, ठीक है। अब मैं प्रोसीजर बताने लगा हूँ, ensure that inventory is stated at lower of cost and NRV. क्या ये प्रोसीजर है कोई? ये कोई प्रोसीजर इस तरह तो आपसे कोई भी कहा जाए ना किसी भी चीज़ को आप कैसे वेरीफाई करोगे, तो आप उसके स्टार्ट में लफ्ज़ वेरीफाई लगा दें, इंश्योर लगा दें, ensure that bank balance is correctly stated. क्या ये बैंक बैलेंस के सब्सटेंटिव प्रोसीजर है कोई? भाई यही तो बताना है कि कैसे हमने बैंक बैलेंस को इंश्योर करना है, चेक करना है। सेल्स के प्रोसीजर बताते हुए verify that sale is correctly stated, verify that sale is completely stated, verify that proper cut off is made. इस तरह हर किसी भी एरिया का ये निंजा अप्रोच, आपको पता है कुछ स्टूडेंट एक्सपर्ट होते हैं निंजा अप्रोच डेवलप करने में, तो कोई एरिया, कोई एरिया बता दे, इन्वेंट्री का, फिक्स एसेट का, अब कुछ भी नहीं याद किया हुआ, असर्शन याद है, तो क्या करें, verify that physical assets exist, verify, confirm that assets are properly valued, confirm that, ensure that proper classification is made in non current asset. यानी वो कहता है स्टूडेंट्स ने ऐसी अप्रोच बनाई होती है, इधर से असर्शन पकड़ते हैं, इधर से वो लफ्ज पकड़ते हैं और जोड़ देते हैं, ये बन गया ऑडिट प्रोग्राम। तो कह रहा है ऐसे नहीं, ये तो आप जनरलाइज वे में बता रहे हैं ना कि क्या भाई कैसे करना है ये पूछ रहे हैं आपसे, क्या करना है ये नहीं, ये क्या करना है ब्रॉड लेवल, क्या करना है जी सेल्स को वेरीफाई करना है, ये ब्रॉड लेवल का। स्पेसिफिकली कैसे वेरीफाई करेंगे, सेल इनवॉइस को पकड़ेंगे, गुड डिस्पैच नोट को देखेंगे, बैंक स्टेटमेंट देखेंगे। इसीलिए याद रखें जब तक आपका प्रोसीजर में डॉक्यूमेंट्स नहीं ना आते और जब तक ये नहीं आप बताते कि इन डॉक्यूमेंट्स पे आप क्या काम करेंगे, आपका प्रोसीजर कंप्लीट नहीं होता। ठीक है, तो उसमें इस, अ, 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 कमेंट में उसने हमें बड़ी अहम चीज़ बताई कि आपने जब सब्सटेंटिव प्रोसीजर्स बताने हैं, लिखने हैं, तो आपने ये अप्रोच नहीं करनी इधर से इंश्योर, चेक, कंफर्म के अल्फाज उठाए और असर्शन उठाए और मिला दिया, नहीं, बल्कि आपका प्रोसीजर स्पेसिफिक होना चाहिए। समझ आई ये बात? ये किसी जगह पे किसी क्वेश्चन के एग्जामिनर कमेंट्स में लिखा, मुझे क्वेश्चन याद नहीं, मैंने स्टूडेंट से पूछा, क्वेश्चन नंबर टेन है जी, क्वेश्चन नंबर टेन, ठीक है, तो ये आपको समझ आ गया वो कहना क्या चाह रहा है। चलिए और कोई क्वेश्चन?
सर, सर ऑल्दो बुक्स में इसके साथ रिटर्न लिखी है, लेकिन ये हर हर प्रोसीजर के साथ वेरीफाई, इंश्योर, ऑब्टेन, चेक लिखा हुआ है।
जी जी, देखिए लफ्ज यूज करने में प्रॉब्लम नहीं है, इसको एक्सप्लेन करना है ना कि आप इसको कैसे वेरीफाई करेंगे, कैसे वेरीफाई करेंगे।
क्या
लफ्ज इस्तेमाल करने में प्रॉब्लम नहीं है, वेरीफाई का लफ्ज उसने ये नहीं कहा कि इस्तेमाल ही ना करें, उसने कहा उसको एक्सप्लेन करें कि आप उसको वेरीफाई किस तरीके से करेंगे, इंश्योर किस तरीके से करेंगे।
सर अब देखिए जिस तरह ये लिखा हुआ है, ensure that entire class.
Asset has been revalued.
हाँ जी, तो इसमें इंश्योर के लफ्ज में कोई प्रॉब्लम नहीं, ये आपने ये चेक करना है कि सारी सारी क्लास ऑफ एसेट्स रीवैल्यू हो, ये स्टैंडर्ड रिक्वायर करता है। देखिए लफ्ज इस्तेमाल करना मना नहीं किया मैंने आपको कि इंश्योर वगैरह का लफ्ज इस्तेमाल ही नहीं कर सकते, इस्तेमाल कर सकते, आपने इसको वेल एक्सप्लेन करना है जिससे ये पता चले कि कैसे करना है, क्या करना है, ये नहीं, ये बेसिक रूल ज़हन में रखिएगा, क्या करना है ये नहीं बताना, कैसे करना है ये बताना है। और ये कैसे होगा, ये डॉक्यूमेंट्स का नाम जब आपके प्रोसीजर में आएगा तो स्पेसिफिक वर्ड्स यूज होंगे, डॉक्यूमेंट्स हैं उसके ऊपर क्या काम कर, किस चीज को चेक कर रहे हैं, ठीक है, इससे आपका प्रोसीजर बनेगा। जी
इधर भी उसने ये लिखा हुआ है कि स्टूडेंट रोल करते हैं ऑडिट असर्शन को इंस्टेड ऑफ
हाँ बिल्कुल, आगे एक और कमेंट्स में ये क्वेश्चन है, अच्छा उसी क्वेश्चन, हाँ जी बिल्कुल क्वेश्चन है, नहीं नहीं ठीक है, और कोई क्वेश्चन नहीं?
यही है सर, उसी का
ये कॉमन प्रॉब्लम है, ये कॉमन प्रॉब्लम है, वरना मैं इसको इतना टाइम ना लगाता इस इशू को, ठीक है। ये बहुत से कमेंट्स में उसने अगर आप पढ़ेंगे तो ये चीज़ डिस्कस की हुई है। और कोई क्वेश्चन जी? कोई क्वेश्चन नहीं। चलिए अब हम पहले आज का ये फिर उस एरियाज कवर कर लेते हैं, फिर इसके बाद हम क्वेश्चन की तरफ चलेंगे। अच्छा, पहले उसने जनरल बात लिख ली कि कैश में सबसे ज्यादा फोकस होता है एग्जिस्टेंस पे, और ये मैंने आपको पहले भी शायद जनरली एक जगह पे बता दिया था कि जनरल, अ, हम सारी एजर्शन एक जैसी अहम नहीं होती। जनरली एसेट्स में एग्जिस्टेंस और वैल्यूएशन ये एजर्शन मोर इंपॉर्टेंट होती हैं, और लाइबिलिटीज में कंप्लीटनेस ये मोर इंपॉर्टेंट होती है। तो कैश का एरिया है, अब इसमें वैल्यूएशन तो जाहिर है होगा, नोट्स होगा ही रहना है। नॉर्मली इसमें, इसमें नॉर्मली वैल्यूएशन की प्रॉब्लम कोई नहीं होती। तो हमारा फोकस किसके ऊपर था? एग्जिस्टेंस के ऊपर। प्रैक्टिस में हम एक ही काम करते थे, एग्जाम में जाहिर है उसने वो नंबर आपको ज्यादा क्वेस्ट कवर करने के लिए बताया, एक ही काम करते क्या, ये रेंट में जाके क्लाइंट की तिजोरियाँ खुलवाते थे और देखते थे कि उसमें कितना कैश पड़ा हुआ है, उसको गिनते थे और कैश वापस रख लेते थे। हाँ, लेकिन एक रिस्क को कवर करने के लिए एक काम जरूर करते थे, क्लाइंट से एक्नॉलेजमेंट ले लेते थे कि सर हमने आपका कैश वसूल किया, काउंट करने के बाद पूरा वापस कर दिया। कहीं ऐसा ना हो क्लाइंट बाद में अपने सीएफओ को फोन करे, सर स्टॉक चेक के लिए आए थे और कैश भी साथ ले गए। रिस्की है ना ये बात, हो सकता है बाद में साबित करना मुश्किल होगा। खासतौर पे बैंक्स का ऑडिट जो होता था ना, उसमें हम ये काम जरूर करते थे। तो सबसे पहले क्या कह रहा है, perform physical verification at year end to confirm existence of cash. ठीक है, ईयर एंड पे फिजिकल वेरिफिकेशन परफॉर्म करें। After the cash count obtain acknowledgement of cash return, ये वही बात कर रहा है, कैश काउंट करने के बाद एक्नॉलेजमेंट ले ले कि आपने कैश वापस कर दिया। फिर कह रहा है compare the cash balance as per physical count with cash balance as per books. ये बिला वजह के प्रोसीजर आगे दो तीन लिखे हैं कि जैसे इन्वेंट्री में होता था ना, फिजिकल काउंट करने के बाद उसको हम बुक बैलेंस के साथ कंपेयर करते थे, फर्क तो नहीं है। तो इन्वेंट्री में तो चले कुछ हो सकता है कैश इन ट्रांजिट वगैरह, सॉरी गुड्स इन ट्रांजिट वगैरह हो, यहाँ पे कोई इतना ज्यादा कैश बैलेंस में फर्क नहीं होता, लेकिन फिर भी हम फिजिकल बैलेंस बुक बैलेंस को कंपेयर कर लेंगे। अगर दोनों में फर्क हुआ तो इन्वेस्टिगेट करेंगे, सर ये किधर हो गया, क्या चोरी हो गया, किस जगह पे पड़ा हुआ बताइए।
कंपेयर द कैश, फिर, फिर if appropriate auditor should investigate treatment of any money advance to employ. अगर कुछ, अ, एडवांस दिया गया है, बाज़ औक़ात पेटी कैश में, पेटी कैश का कंसेप्ट आपको पता है, ये छोटा मोटा कैश रखा होता है रोज छो-, बीस पच्चीस पचास रुपए के खर्चे करने के लिए, क्योंकि हर खर्चा जो है वो बैंक के जरिए से नहीं होता। छोटे मोटे आपने टैक्स में पढ़ा होगा शायद ये कि वो छोटे मोटे जो एक्सपेंसेस हैं वो टैक्स वाले भी इजाज़त देते हैं कि आप कैश से कर सकते हैं, वो पेटी कैश है। तो पेटी कैश में बाज़ औक़ात अगर, अ, फर्ज किया हमने कैश काउंट किया, पता चला कैश कम है, चाचा जी ने कहा वो, वो तो मैं अखबार वाले ने कहा था अगले महीने का जो है ना एडवांस दे दीजिए, वो तो मैंने एडवांस में उसको दे दिया था हज़ार रुपया। अब वो जो कि पेटी कैश है इसलिए इसकी बाकायदा से लहदा एंट्री नहीं हुई होगी, तो हम इस तरह का जो है ट्रीटमेंट नोट कर लेंगे। Perform cut off test on cash receipt and cash payment to ensure that there is no unreconciled. अच्छा याद रखिएगा, कट ऑफ टेस्ट सबसे ज्यादा परफॉर्म होता है सेल्स और परचेजेज पे, और सेल और परचेजेज का चूंकि इनडायरेक्ट रिलेशनशिप है डेटर्स और क्रेडिटर्स के साथ, इसलिए डेटर्स और क्रेडिटर्स के एरिया में भी आपको ये कट ऑफ ऑन सेल और परचेज का प्रोसीजर मिलेगा। लेकिन इसके अलावा कैश की ट्रांजैक्शन और बैंक की ट्रांजैक्शन पे भी कट ऑफ प्रोसीजर अप्लाई किया जाता है। हाँ, पेमेंट वो प्रैक्टिस में ना वाउचर्स बनते हैं, ये cash receipt voucher, cash payment voucher, bank receipt voucher, bank payment voucher, ठीक है। तो वो उनको भी हमने कट ऑफ, ताकि जो कैश और बैंक की ट्रांजैक्शन इस साल किया वो नेक्स्ट ईयर में ना जाए, ठीक है। थ्योरेटिकली ये कट ऑफ का प्रोसीजर आप हर एरिया पे लगा सकते हैं, लेकिन प्रैक्टिस में हम ज्यादातर किन पे कर रहे हैं, सेल्स पे, परचेजेज पे, कैश रिसीट, कैश पेड के ऊपर, ठीक है। नॉन करंट ऐसा चूंकि कभी कभार ट्रांजैक्शन होती है इसलिए उनका रिस्क होता नहीं है ट्रांजैक्शन अगले साल में चले जाएगी, रिस्क उनका होता है उन ट्रांजैक्शन का जो डेली बेसिस पे फ्रीक्वेंटली हो रही हो। Next, ensure that currency notes of high denomination are real one, कि इसमें कोई जाली नोट नहीं है, देख लीजिए। लेकिन याद रखें हम एक्सपर्ट नहीं है, अगर तो कोई ऐसा नोट होगा ना जिसके ऊपर ईद मुबारक लिखा होगा वो तो हम पकड़ लेंगे कि जाली है, है, लेकिन अगर कोई ऐसा नोट है जो केयरफुली प्रिंट किया गया, फेक नोट है, तो वो हम उसके एक्सपर्ट नहीं हैं। कह रहा है जितनी को आप चेकिंग कर सकते हैं, एहतियात कर सकते हैं, वो कर लें। भाई क्लियर इट, कैश में कोई प्रॉब्लम तो नहीं, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से कोई बहुत ज़्यादा अहम प्रोसीजर नहीं है, ये एरिया नहीं है। हाँ, क्रेडिटर्स ये है, ये एक अहम एरिया है तो सही, लेकिन इसको पढ़ते हुए आपको एक चीज़ फील होगी, क्या? हाँ, ये ट्रेड रिसीवेबल जैसा है, शाबाश, इसलिए मैंने आज ये सेलेक्ट कर लिया कि ये भी आपने कवर किया। लेकिन एक सबसे बड़ा फर्क रिसीवेबल और पेएबल के एरिया में सबसे बड़ा फर्क है।
सर उसमें आप वैल्यूएशन मतलब उसमें ये होगा राइट ऑफ करते हैं, इसको राइट ऑफ नहीं करते।
हाँ, शाबाश, किसी हद तक सही जवाब दिया, लेकिन थोड़ा ऑडिटर वाली लैंग्वेज में नहीं, कंसेप्चुअली ठीक है। हाँ, डेटर्स के एरिया में हमारे लिए सबसे अहम असर्शन होती है वैल्यूएशन एंड एलोकेशन, जबकि क्रेडिटर्स के एरिया में हमारे लिए सबसे अहम असर्शन होती है कंप्लीटनेस। इसलिए अगर कभी पार्ट ऑफ द एरिया पूछेगा ना डेटर्स या क्रेडिटर्स में से, तो अगर डेटर्स में से पार्ट ऑफ द एरिया पूछेगा तो क्या पूछेगा, वैल्यूएशन एंड एलोकेशन, और क्रेडिटर्स में से पार्ट ऑफ द एरिया पूछेगा तो कंप्लीटनेस। चलिए अब देखते हैं procedure one by one study करते हैं और सोचते हैं कौन सा ऐसा प्रोसीजर है जो डेटर्स वाले एरिया में था इसमें भी है।
और कौन सा ऐसा है जो कि यहाँ पे नया है। सबसे पहले obtain list of creditors from purchase ledger, ensure that it agrees with control account and financial statements. ये था उधर, समझ आ रहा है ना? सेल्स लेजर में इंडिविजुअल डेटर्स की लिस्ट होती है, उस लिस्ट को निकाला, परचेज लेजर की लिस्ट को निकाला, इनका टोटल करके देखा, कंट्रोल अकाउंट के साथ मैच होना चाहिए। ये सब्सिडरी लेजर कंट्रोल अकाउंट, ये दोनों फर्क होते हैं। कंट्रोल अकाउंट टोटल की एंट्री होती है, सब्सिडरी लेजर इंडिविजुअल अकाउंट्स की, दोनों को मैच होना चाहिए। अगर मैच ना ना हो तो फिर एक नई रिकंसिलिएशन बनती है डेटर्स कंट्रोल अकाउंट की सेल्स लेजर के साथ, ठीक है, क्रेडिटर कंट्रोल अकाउंट की परचेज लेजर के साथ, ठीक है जी। तो ये हमारा प्रोसीजर हमने पहले भी पढ़ा था, सिर्फ उसने डेटर्स क्रेडिटर्स अल्फाज चेंज किए। Select a sample of creditors from purchase ledger at year end and perform a trade payable circularization. That is circularization किसको कहते हैं? कंफर्मेशन भेजने को। उसने इसमें क्या भी दिया, डायरेक्ट कंफर्मेशन डायरेक्ट ही होती है, इनडायरेक्ट थोड़ी होती है। Perform alternate audit procedure in case of non response and perform additional procedure in case of exception identified. आपको पता है ये तीन ही सिचुएशन हो सकते हैं। पहली सिचुएशन लेटर भेजेंगे एग्री होके आ जाएगा, दूसरी सिचुएशन लेटर भेजेंगे डिसएग्री होके आ जाएगा, तीसरी सिचुएशन जवाब ही नहीं आएगा। तो उसने कहा अगर जवाब, अगर तो एग्री होके आ गया तो बेहतरीन है, कोई प्रॉब्लम ही नहीं। अगर जवाब आया ही नहीं, अल्टरनेटिव और आया और अगर फर्क था, एडिशनल प्रोसीजर। ये भी पहले पढ़ा हुआ था। Examine subsequent payments to creditor, subsequent payments पर वहां पे रिसीट था। अच्छा, ये एक जहन में रखिएगा, ये जो प्रोसीजर है ये कौन सा है कि सैंपल कहां से सेलेक्ट किया जा रहा है, सैंपल कहां से सेलेक्ट किया, रिकॉर्डेड अमाउंट से या कैश का? ये रिकॉर्डेड अमाउंट का सैंपल सेलेक्ट करके बाद में देखा है कैश, क्योंकि अगर बाद वाला कैश सेलेक्ट करके देखे रिकॉर्ड हुआ है कि नहीं, वो कौन सी कंप्लीटनेस होती, वो तो नीचे उसने प्रोसीजर लिखे हुए हैं कंप्लीटनेस के लाता से। तो यहाँ पे उसने क्लियरली नहीं किया हुआ कि सैंपल किसका सेलेक्ट करके किसके साथ कंपेयर किया, इसको लिखना चाहिए था क्लियरली, ठीक है। Examine subsequent payment to creditor की बजाय लिखता select a sample of creditors at year end and examine whether they have been paid subsequently, ये ज्यादा बेहतर होता। लेकिन बहरहाल फिर भी इसे भी आपको पता होना चाहिए कि दो तरह, दो डायरेक्शंस होती है ना हमारे प्रोसीजर परफॉर्म करें। ए टू बी जाए तो असर्शन कुछ और होती है और बी टू ए आए असर्शन कुछ और होती है। तो ये भी प्रोसीजर था, डेटर्स में भी था, मुझे याद है। Ensure that payable are correctly classified and presented in the financial statement. भाई पे इसमें क्या क्लासिफिकेशन चेक करनी होती है हमने? करंट और नॉन करंट हो सकता है। वैसे नॉर्मली ट्रेड क्रेडिटर करंट होते हैं, लेकिन कभी कभार नॉन करंट भी होते हैं, कोई रीस्ट्रक्चरिंग की होती है, कोई डेटर के साथ पे नहीं कर पाते, निगोशिएशन की होती है, ठीक है, तो नॉन करंट भी हो सकते हैं रेयर केस में। डेटर्स में ये था क्लासिफिकेशन वाली बात, चलिए गुड, ठीक है। फिर inquire about payables to related party, अगर कोई पेबल है रिलेटेड पार्टी को, कंपनी के एम्प्लॉयज को, डायरेक्टर्स को या एसोसिएटेड कंपनी, उसको भी इंक्वायर करो। क्यों मतलब इंक्वायर करो? क्योंकि रिलेटेड पार्टी से रिलेटेड ट्रांजैक्शन और डिस्क्लोजर को हमने अलहदा से फाइनेंशियल स्टेटमेंट में डिस्क्लोज करना होता है, ट्रांजैक्शन और बैलेंसेस को। रिलेटेड पार्टी को क्यों इंक्वायर कर रहा है?
क्योंकि रिलेटेड पार्टीज की ट्रांजैक्शंस और बैलेंसेस को खास तौर पे अलहदा से डिस्क्लोज करना होता है, खास तौर पे अलहदा से डिस्क्लोज करना होता है। क्यों? ये छोटा सवाल है, बीस, बीस रुपए वाला। क्यों करना होता है?
ताकि हमने उनको इंसेंटिव ना दिया हो बिला वजह से।
इंसेंटिव ना ऑडिटर के लिए क्यों अहम है ये प्रोसीजर?
इसमें रिस्क आता है।
इसमें रिस्क ज्यादा है और, और रिस्क ज्यादा है और ये क्वालिटेटिवली मटेरियल है रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शन।
चेक करने के लिए किसी प्रॉपरली डिस्क्लोज है।
याद है रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शन के बारे में दो बातें जहन में रख लें, रिस्क ज्यादा है और ये क्वालिटेटिवली मटेरियल है। ये दो बातें एग्जाम में काम आएंगी। रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शंस रिस्क क्यों ऑडिटर इसमें इंटरेस्टेड होता है? दो रीजन, रिस्क ज्यादा है, क्वालिटेटिव मटेरियल होती है। अच्छा, ये रिलेटेड पार्टी वाला प्रोसीजर उधर नहीं था, डेट था उधर, उधर भी था। चलिए ठीक है, बेहतरीन हो गया, ये तो सारा पड़ा हुआ है फिर इसका मतलब। Review the control account entry shortly before and after the year end for unusual item and investigate them. Control account से पहले, क्योंकि आपको पता है ज्यादातर फ्रॉडुलेंट ट्रांजैक्शन कब होती हैं? ईयर एंड पे। तो क्लियर ये बात? वो कह रहा है चेक कर लीजिए कि कहीं, आ, साल खत्म होने से दो दिन पहले बड़ी एंट्री डाली और साल खत्म होने के बाद उसको रिवर्स कर दिया फ्रॉडुलेंट, ताकि इस साल के रिजल्ट्स चेंज किए जा सके। और रिवर्सल जरूर करते हैं बाद में, क्योंकि इन्हें पता होता है रिवर्स ना ना किया तो ऑडिटर पूछेगा कि ये सेटल क्यों नहीं अभी तक। फेक एंट्रीज होते हैं ना, कभी शायद फेक डेटर्स क्रिएट करना आसान तरीन काम है, लेकिन उससे कलेक्शन तो कभी नहीं आएगी ना। तो ऑडिटर कंफर्मेशन लेटर सेंड करता है, कब नहीं आता इन्वेस्टिगेट, तो इसलिए क्लाइंट उस फेक सेल रिकॉर्ड करके समय में जनवरी में रिवर्स कर देता है और कहता है सर ये तो वापस हो गई थी। हम कहते हैं अच्छा वापस हो गई थी तो कैसे वापस? हाँ बिल्कुल। तो फिर हम सब्सिक्वेंट इवेंट की तरफ से हम कहते हैं वापस हो गई थी तो इसको रिवर्स करवाओ पहले, और दूसरा हमें रीजन भी बताओ, सिर्फ रिवर्स करवाने से बाद में रीजन, क्योंकि तो इसका मतलब है शायद डिफेक्टिव इन्वेंट्री थी, तो अब बात डेटर से निकल के इन्वेंट्री में भी चली गई है। बहरहाल क्लाइंट चाल चलता है तो फिर एक चाल हम भी चलते हैं, हाँ, हम आगे फर्दर इन्वेस्टिगेट करते हैं। रिवर्स होने के बावजूद क्रिएट हुई, चार दिन बाद रिवर्स होगी बड़ी ट्रांजैक्शन ईयर एंड के बाद, तो हम भी उसको कहते हैं भाई इन्वेस्टिगेट करेंगे इसको। Review ageing report of creditor to identify long standing creditors. क्या वो टैक्स वाला कि क्योंकि तीन साल से जो पुरानी लाइबिलिटीज है वो रिवर्स कर, ये टैक्स में भी शायद कहते हैं, टैक्स में मुझे कंफर्म नहीं, लेकिन बिजनेस लॉ में कंफर्म है कि अगर तीन साल तक आपका डेट ड्यू हो तो दूसरा बंदा लीगली रिकवर नहीं, वो आपकी लीगल लाइबिलिटी नहीं रहती। चलिए ये सारे इसका मतलब है हमने पहले पढ़े हुए हैं तकरीबन। चलिए अब देखते हैं अहम वाले अल्फाज, जो इसमें से पूछेगा तो मेरा ख्याल है क्रेडिटर्स के लिए पूछेगा तो कंप्लीटनेस में से पूछेगा। कह रहा है perform cut off test on purchases. सवाल मेरा बड़ा सादा सा है भाई, ये कट ऑफ टेस्ट परफॉर्म तो हो रहा है परचेजेस पे, ये क्रेडिटर्स में क्या करना है? उसका इनडायरेक्ट रिलेशनशिप डबल एंट्री का जैसे, यानी अगर परचेजेस सही रिकॉर्ड हुई हैं तो इसका मतलब क्रेडिटर भी सही रिकॉर्ड हुआ, अगर परचेजेस गलत तो क्रेडिटर्स भी गलत, इसीलिए कर। Inspect pending GRNs. Pending GRNs कौन सी होती हैं?
Good received but supplier invoices not received. Goods received, supplier, supplier invoices not. अच्छा मुझे ये बताइए, चीजें आ चुकी हैं, सप्लायर ने भी इनवाइस, कभी कभार ऐसे हो जाता है, सप्लायर कहता है आप चीजें रिसीव करके मुझे एक्नॉलेजमेंट दे दें, मैं उसके मुताबिक इनवाइस आपको बना के दूंगा।
यस।
इसकी रीजन ये होती है, इनवाइस साथ ना भिजवाने की प्रैक्टिकल रीजन बताता हूँ। अगर सप्लायर ने 100 यूनिट्स भेजे ना, तो वो उसमें कोई डिफेक्टिव हो सकता है, उसमें कोई खराब, तो ये कहता है कि क्लाइंट पहले चेक करके वसूल कर ले, फिर जितने की मुझे रिसीविंग रिपोर्ट देगा मैं उतने का बिल बना के भेजूंगा। ये ना मैं 100 भेजूं, एक भी खराब निकले 99 तो मेरी इनवाइस पेंडिंग में चली जाएगी। तो बा-, पहले रिसीव गुड भेज दी जाती हैं, इनवाइस बाद में भेजी जाती है। अच्छा, इनवाइस अगर, अगर हमने एक्सेप्ट कर ली, फर्ज कीजिए 98 एक्सेप्ट कर ली, दो खराब थी, अब सप्लायर चला गया, अब वो 2-4 दिन के बाद इनवाइस लेके आएगा। इन 2-4 दिनों में अगर 2-4 दिन 31 दिसंबर आ गया, क्या हमें परचेजेस, तीन सवाल पूछा। पहला सवाल, क्या हमें इन चीजों की परचेजेस रिकॉर्ड करनी चाहिए जो हम रिसीव कर चुके हैं, ठीक है, और उनका हमने गुड रिसीव्ड नोट भी बना के दे दिया, करनी चाहिए? अच्छा, दूसरा सवाल, क्या कर सकते हैं? इनवाइस नहीं आई लेकिन क्या कर सकते हैं हम? बिल्कुल कर सकते हैं, क्योंकि क्वांटिटी हमें पता है और रेट पहले एग्री हो चुका होता है चीज खरीदने से पहले, परचेज वाला। लेकिन तीसरा सवाल, क्या करते क्यों नहीं है? करनी चाहिए, कर भी सकते हैं, करते क्यों नहीं? ये रीजन नहीं है इनवाइस नहीं है, इनवाइस के बगैर भी हम कर तो सकते हैं रिकॉर्ड, हम परचेज ऑर्डर हमारे पास है, ताकि लाइबिलिटी कम से कम हो। लाइबिलिटी कम, फाइनेंस का एक रूल होता है, अगर रिसीवेबल है ना जल्द से जल्द रिकॉर्ड कर लो, और पेएबल है जितना डिले हो सकता है करो। इस वजह से वो क्या करते हैं, हालांकि ये जीआरएन रिसीव कर चुके हैं, रिकॉर्ड कर सकती है कंपनी, लेकिन नहीं करती। क्यों नहीं करती? लाइबिलिटी डिले हो। तो हमने लाइबिलिटी एसेट भी इंक्रीज हो सकता है बिल्कुल, लेकिन हो सकता है पीरियोडिक सिस्टम हो, एसेट उन्होंने ज़्यादा कर दिया इंक्रीज और लाइबिलिटी रिकॉर्ड नहीं की। तो इसीलिए हमने एज ऑडिटर ये इंश्योर करना है कि जितनी भी पेंडिंग जीआरएन है, पेंडिंग जीआरएन से क्या मुराद है, 31 दिसंबर पे वो वाली गुड रिसीट नोट जिनकी चीजें आ चुकी हैं लेकिन इनवाइसेस नहीं आई, चीजें आ चुकी हैं इनवाइसेस नहीं आई, ठीक है।
कि मतलब इनवॉइस नहीं आई अभी।
तो हमें इंश्योर करना चाहिए कि वो रिकॉर्ड हो, क्योंकि वो परचेजेस हो चुकी हैं, गुड्स रिसीव हो गई, आपने लिख के भी दे दिया, परचेजेस हो गई। ये पेंडिंग जीआरएन समझ आ गया, इसको अंडरलाइन कर लें, इसको 2-4 दफा आपने बाद में भी पढ़ना है। आपसे रैंडमली मैं किसी भी दिन पूछ जीआरएन क्या होता है तो आपको पता हो, ऐसी जीआरएन, जीआरएन है, ये गुड्स रिसीव हो गई हैं जिनकी इनवाइस रिसीव, इसीलिए उन्हें पेंडिंग की लिस्ट में रखा होता है कंपनी ने। तो पेंडिंग जीआरएन अकाउंटिंग के असूल के मुताबिक लाइबिलिटी है। Next third, compare account statement sent by suppliers with their respective ledger accounts. ये क्या है अकाउंट स्टेटमेंट?
एक है ये देखें दो चीजें होती है, एक बैंक कंफर्मेशन और बैंक स्टेटमेंट में फर्क पता है आपको?
Yes sir.
Bank statement दोनों भेजता बैंक ही है, जो क्लाइंट को हर महीने भेजता है वो बैंक स्टेटमेंट है, और जो ऑडिटर को भेजता है बैंक कंफर्मेशन। इसी तरह जिस तरह बैंक का मंथली बेसिस पे स्टेटमेंट भिजवाता है ना, कंपनी के डेटर्स और क्रेडिटर्स भी मंथली स्टेटमेंट भिजवाते हैं, उन्हें बैंक की बजाय अकाउंट स्टेटमेंट कहते हैं, मंथली अकाउंट स्टेटमेंट। ठीक है, जो बैंक के डेटर्स, हर कंपनी मंथली बेसिस पे अपने डेटर्स और क्रेडिटर्स को अकाउंट स्टेटमेंट भिजवाती है। हमने उन अकाउंट, लेकिन इसको आपने कंफर्मेशन लेटर के साथ कंफ्यूज नहीं करना। अकाउंट स्टेटमेंट वो है जो कंपनीज एक दूसरे को भिजवाती है ताकि अपना जो लेना देना एक दूसरे के साथ उसको रिकंसाइल करके आगे चल सके, और जो कंफर्मेशन लेटर है वो ऑडिटर भिजवाता है। तो यहाँ पे प्रोसीजर क्या कह रहा है वो, compare account statement sent by supplier with their respective ledger account, कि सप्लायर ने जो अकाउंट स्टेटमेंट सेंड की है वो देखा जाए कंपनी की बुक्स में जो सप्लायर का लेजर अकाउंट है ना, वो, वो परचेज लेजर में, उसके क्लोजिंग बैलेंस के साथ मैच करता है कि नहीं। मैच करना चाहिए, और अगर मैच नहीं करता तो इन्वेस्टिगेट करनी चाहिए, उसकी रिकंसिलिएशन बननी चाहिए। बिल्कुल वही जैसे बैंक में करते हैं, बैंक का जो अकाउंट स्टेटमेंट का बैलेंस मैच करते हैं ना कैश बुक के साथ, और अगर मैच नहीं करता तो रिकंसिलिएशन बनवाते हैं। रिकंसिलिएशन बनवा के खत्म हो जाता है हमारा प्रोसीजर, एक मिनट को नहीं बोलेगा। इससे आगे क्या चलता, क्या काम करना था। बैंक, हमने केस स्टडी आ गई, आपने बैंक बैलेंस से कंफर्म करवाया, कंफर्मेशन आई, मैं बैलेंस मैच नहीं करता था कैश बुक के साथ, आपने क्लाइंट से कहा इसकी रिकंसिलिएशन बनाओ, पर मैच क्यों नहीं करता? उसने कहा अच्छा ये ले सर, अनप्रेजेंटेड चेक्स, अनक्रेडिटेड चेक्स और सर्विस चार्जेस, इंटरेस्ट और एक दो चार और आइटम्स हैं। रिकंसिलिएशन हमारे सामने आ गई, हमने कास्ट करके देखा, सी ए एस टी कास्ट करके देखा, मैच करते थे, क्या प्रोसीजर खत्म? और क्या करना, क्या करना, क्या इंक्वायरी, क्या इंक्वायरी, क्या करना मजीद?
सर वो बैंक से सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट।
सारी आइटम्स को हमने सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स के साथ रिकंसाइलिंग आइटम को भी तो वेरीफाई करना है। रिकंसाइलिंग आइटम है क्या? एक चेक आ रहा है पिछले सात महीनों से, हर दफा रिकंसिलिएशन में आ रहा है, उसको इन्वेस्टिगेट नहीं करेंगे बल्कि रिवर्स करवाएंगे। आपको पता है छह महीने बाद तो वैसे चेक की पेमेंट नहीं होनी, भाई इसको तो निकाल लो। जो एरर जो मिशन है उसको भी एडजस्ट करेंगे। तो रिकंसाइलिंग याद रखिए, मे भी आपको वो एग्जाम में कोई रिकंसिलिएशन दे दे, कैश बुक वो बीआरएस की तो दे चुका है और आपसे उसने पूछना है प्रोसीजर, केस स्टडी में आपने देखा भी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में हो सकता है कि डेटर्स और क्रेडिटर्स की कोई बीआरएस दे दे, सॉरी क्रेडिटर की रिकंसिलिएशन स्टेटमेंट दे दे और आपसे कहे बताओ इसको कैसे आइटम्स को वेरीफाई करो। ये क्वेश्चन भी आपने अभी टेस्ट नहीं किए है, लेकिन आपके वॉल्यूम टू में ये केस स्टडीज मौजूद है, तो जब असाइनमेंट में है तो खास तौर पे इनको चेक कीजिएगा और अपने आप को वैसे भी अगर आप थोड़ा सा सोचें तो रिकंसिलिएशन में जो आइटम्स आती हैं उनके बारे में आप देख सकते हैं कि ये कैश इन ट्रांजिट है या गुड इन ट्रांजिट है, किस वजह से फर्क है, पढ़ेंगे हम, लेकिन नोट कीजिएगा।
तो ये क्लियर हो गया लेजर बैलेंस वाला concept. Review significant payments made after the year to identify if any liability relates to अच्छा ये भी थोड़ा जनरलाइज बात कर रहा है जनरल, लेकिन प्रोसीजर आपने पिक कर लिया होगा, ये कौन सा है, ये कौन सा प्रोसीजर है, कंप्लीटनेस वाला। यानी ईयर एंड के बाद जो बड़ी बड़ी पेमेंट्स हैं उनको रिव्यू करो। इसकी बजाय अगर ये ज्यादा बेहतर होता, कहता है उनका सैंपल सेलेक्ट करो, सैंपल सेलेक्ट करने के बाद देखो कि ईयर एंड में वो लाइबिलिटी रिकॉर्ड हुई या कि नहीं हुई। होनी चाहिए, होनी चाहिए। ठीक है, हमारा एक लिस्टेड क्लाइंट था, तो, आ, उसमें पार्टनर्स एंड में रिव्यू करने के लिए आया, तो उसने लाइबिलिटीज को देखा, पिछले साल, अ, की निस्बत इस साल की लाइबिलिटीज बहुत कम थी, तो उन्होंने कहा जी लाइबिलिटीज कम है तो इसमें कोई ना कोई प्रॉब्लम होगी। इसको फर्दर इन्वेस्टिगेट किया, क्लाइंट की बहुत सी ब्रांचेस थी, हमने सैंपल बेस पे कुछ बड़ी ब्रांचेस को सेलेक्ट किया, तो पता चला एक बड़ी रीजन ये भी थी कि बहुत सी जगह पे लास्ट मंथ में जो लाइबिलिटीज होती है ना वो रिकॉर्ड नहीं की हुई थी, ये बिजली के बिल वगैरह दूसरी चीजें। और कुछ ऐसा था कि रिपेयर करवा ली, रिपेयर इकतीस दिसंबर तक करवा ली, हैवी रिपेयर थी कुछ, लेकिन उसका बिल जो उस बंदे ने भेजा वो जनवरी के सेकेंड वीक में भेजा, उसको जनवरी के सेकेंड वीक में रिकॉर्ड किया, पेमेंट कर दी। हमने जब जनवरी की पेमेंट्स देखी, बड़ी बड़ी पेमेंट्स, तो हमने कहा ये तो बड़ी बड़ी पेमेंट्स हैं। फिर जब उनकी सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स देखी, किसी की डेट छब्बीस दिसंबर, किसी की अट्ठाईस दिसंबर, किसी की उनतीस दिसंबर, लेकिन रिकॉर्ड कब हुआ? जनवरी में, जब पेमेंट हुई, जब उसने इनवाइस भेजे। तो इन सबको फिर हमने क्या किया, दिसंबर एंड में हमने लाइबिलिटीज के तौर पे बुक किया। Next, review the list of fifth, review the list of creditors and compare with previous year to identify any major supplier which have been omitted or have declined significantly. Inquire reason. ये क्या कह रहा है? लिस्ट ऑफ क्रेडिटर्स को पिछले साल के बैलेंस के साथ कंपेयर करें, और अगर इसमें कहीं पे आपको बड़ा डिफरेंस नजर आता है तो फिर इसको इंक्वायर करें और क्लाइंट से इसकी रीजंस पूछें कि रीजंस क्या है। ठीक है, ये एक अहम प्रोसीजर है, ये केस स्टडी चैप्टर फोर्टीन में है। चैप्टर फोर्टीन में केस स्टडी है, उसमें वो आपको पता है क्या कहता है, ये अभी ना देखिए, वो वॉल्यूम टू में है, मैं यही देखने लगा था, मुझे याद है वॉल्यूम टू में। उसमें आपको क्लाइंट के दस बारह पार्ट सप्लायर्स की लिस्ट देता है इस साल की और पिछले साल की, और फिर आपसे रिक्वायरमेंट में कहता है बताओ किस किस क्रेडिटर को सेलेक्ट करोगे कंफर्मेशन लेटर सेंड करने के लिए। तो जहां पे डिफरेंस शाबाश, मेन रूल ये था, जहां पे पिछले साल के निस्बत डिफरेंस ज्यादा है हमने उसको सेलेक्ट करना है, हमने उसको सेलेक्ट करना है। वो बेसिकली उस केस स्टडी के पीछे मेन कंसेप्ट जो काम कर रहा था ना वो ये था कि लिस्ट ऑफ क्रेडिटर्स लो, पिछले साल के साथ कंपेयर करो, जहां पे सिग्निफिकेंट डिफरेंस आ रहा है उसको इंक्वायर करो। जाहिर है सिर्फ यहां पे तो सिर्फ इंक्वायर करने को कह रहा है ना, इन्वेस्टिगेट करो। अब उसमें क्या फर्दर प्रोसीजर परफॉर्म करने हैं ये बाद में सिखाएगा, सिर्फ इंक्वायर करके तो हम नहीं छोड़ देते। जी
सर अकाउंट स्टेटमेंट्स वो हमारा सप्लायर में क्यों
उसकी वो कॉन्फिडेंशियलिटी
नहीं नहीं, काउंट स्टेटमेंट सप्लायर्स ऑडिटर को नहीं भेजेंगे, वो एक दूसरे को भेजेंगे। क्लाइंट और यानी कस्टमर और सप्लायर एक दूसरे को भेजते हैं ताकि एक दूसरे से जो लेना देना है वो साथ में एडजस्ट करके रिकनसाइल हो जाए, कल क्लाइंट को कोई प्रॉब्लम ना हो।
यस।
ठीक है, बैंक भी यही प्रैक्टिस करते हैं मंथली बेसिस के ऊपर। जी मजीद कोई क्वेश्चन? चलिए जी जी।
सर अनप्रेजेंटेड चेक और अनक्रेडिटेड चेक क्या होता है?
अनप्रेजेंटेड चेक और अनक्रेडिटेड चेक क्या होता है? अनप्रेजेंटेड चेक, अनप्रेजेंटेड चेक जब हमें फर्ज कीजिए हम क्लाइंट है, हमें किसी ने चेक दे दिया तो हम उसमें ए, ए, हमने उसको जमा करवा दिया, उसको क्लियर होने में टाइम लगता है। आपको शायद बैंकिंग प्रैक्टिस में अगर प्रैक्टिकल थोड़ा सा नॉलेज होगा आपको अंदाजा होगा कि अगर हमारे पास किसी बैंक का चेक हो ना, मेरा अकाउंट है मिज़ान बैंक में, मेरे पास फैसल बैंक का चेक है, मैं जब मिज़ान बैंक में जमा करवाऊंगा ना तो वो दो से तीन दिन लेते हैं उसको क्लियर करने में। ठीक है मेरे भाई, ये पता है आपको प्रैक्टिस में ऐसे होता है, दो दिन उसे क्लियरिंग प्रोसेस बोलते हैं, क्लियरिंग प्रोसेस बोलते हैं। तो अगर वो चेक हमने इशू किए है दूसरे लोगों को, हमने तो उसी के वक्त अपने बैंक को क्रेडिट कर दिया होगा, लेकिन वो हमारे बैंक में पेमेंट के लिए भी पहुंचा नहीं होगा दो तीन दिन के गैप की वजह से। ऐसे चेक जो हमने पेमेंट करने के लिए लोगों को दे दिए होते हैं लेकिन वो बैंक में क्लियर अभी नहीं हुए, उन्हें कहते हैं अनप्रेजेंटेड चेक। और इसी तरह अपोजिट कंसेप्ट, ऐसे चेक जो दूसरे लोगों ने हमें दिए है, हमने तो बैंक में जमा करवा के एंट्री कर ली लेकिन वो बैंक स्टेटमेंट में अभी नहीं है, उन्हें कहते हैं अनक्रेडिटेड चेक्स। तो अनप्रेजेंटेड चेक्स है issued but not debited in bank, और अनक्रेडिटेड है received but not credited in bank. ठीक है जी, ये है, यानी ऐसे चेक्स जो भी इन प्रोसेस हैं, क्लियरिंग के प्रोसेस में पेंडिंग है।
बस thank you sir.
No problem. जी जी, और कोई क्वेश्चन?
पेंडिंग जीआरएन में सर आपने बोला कि ये हम रिकॉर्ड नहीं करते।
नहीं नहीं, रिकॉर्ड पेंडिंग जीआरएन के बारे में स्टेटमेंट मेरी सुन लीजिए। पेंडिंग जीआरएन क्लाइंट रिकॉर्ड नहीं करता लेकिन उसे करना चाहिए, और फिर हम ऑडिटर आके रिकॉर्ड करवाते हैं। ठीक है, पेंडिंग जीआरएन को रिकॉर्ड होना क्लाइंट नहीं करता लेकिन वो गलत करता है। पेंडिंग जीआरएन रिकॉर्ड होनी चाहिए, असल कंसेप्ट ये है, पेंडिंग जीआरएन लाइव रिकॉर्ड होनी चाहिए, आपको एंट्री रिकॉर्ड करनी चाहिए उसकी कि आपने परचेजेस कर ली है। अच्छा नेक्स्ट, अब हम चलते हैं हमारे प्रैक्टिस की तरफ, पास्ट पेपर्स के पहले छोटे छोटे क्वेश्चन हैं। List any five substantive procedure for verification of accrued expense. ये अक्रूवल और प्री पेमेंट में हमने पढ़ लिया, प्रोसीजर कवर कर लिया। इसमें क्या सिर्फ हम एक्स-, अ, कौन कौन से प्रोसीजर लिखेंगे इसमें आप अक्रूड एक्सपेंसेस में?
अदर एक्सपेंसेस वाले या सैलरीज वाले भी? मेरा ये ख्याल है इसमें सैलरीज वाले भी लिखेंगे क्योंकि उसने स्पेसिफाई नहीं किया हुआ कि एक्सक्लूडिंग सैलरीज। अच्छा अदर एक्सपेंस नंबर, अच्छा ठीक है, मार्क्स की बेस पे अगर आप कहते हैं सिर्फ अदर लिखेंगे वो फिर ठीक है, फिर ठीक है। तो आपने ए, एक, एक पॉइंट को कितने नंबर दिए, कैसे पता चला? अच्छा ओ सॉरी सर, ठीक है ठीक है, मैं मेरी नजर मैं पढ़ नहीं सका। फाइव, बिल्कुल फाइव लिखा है, फाइव है। लेकिन अगर फाइव ना लिखा होता तो आपने to be on safe side दो तीन प्रोसीजर ज्यादा ही लिखने होते। बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। Next ten, list a substantive procedure that may be performed by an auditor to verify bank reconciliation statement. अच्छा, क्या पूरा बैंक का एरिया के प्रोसीजर लिख देंगे? सिर्फ बीआरएस के। और बीआरएस में चार बड़े सेक्शन होते हैं, ओपनिंग बैलेंस, क्लोजिंग बैलेंस, फिर उसके बाद अनप्रेजेंटेड और अनक्रेडिटेड बैलेंस। तो आपने याद रखें बैंक रि-, ए, सिर्फ एक टिप आपको बता रहा हूं, आप एस अगर दी होगी नहीं दी हुई तो आप अपने जहन में बीआरएस ले आए और उसमें जो जो आइटम्स अपीयर होती हैं हर आइटम का एक एक सब्सटेंटिव प्रोसीजर बताते जाना है। हर आइटम का एक एक जो भी बीआरएस में आ सकती है उसका, अगर तो उसने खुद से बीआरएस का फॉर्मेट दिया है तो उसकी दी हुई एक एक फिगर का एक एक प्रोसीजर लिखते जाए, अनप्रेजेंटेड का, अनक्रेडिटेड का, बैलेंस का। इसके अलावा वो कुछ ना कुछ दरमियान में एरर ओमिशन वगैरह का जिक्र भी करता है। हर एक का एक एक प्रोसीजर लिखते जाएं, काफी है। लेकिन अगर उसने खुद से बीआरएस का फॉर्मेट नहीं दिया तो आपने सोचना है कि बीआरएस में क्या क्या लाइन आइटम्स होती हैं और हर का एक एक प्रोसीजर लिख दे। क्लियर? इसमें उसने बताया कितने प्रोसीजर चाहिए? नहीं तो छह है, कम से कम छह तो जरूरी है। अगर टाइम हो दो तीन प्रोसीजर ज्यादा लिख दे तो क्या ही बात है।
बुक में तो उसने बस जनरल लिखा था कि जो रिकंसाइलिंग आइटम है उनके सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट।
हाँ, बुक में सिर्फ जनरल लिखा हुआ है, जो रिकंसाइलिंग आइटम्स हैं उनके सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स हैं। हाँ बिल्कुल, लेकिन अगर मार्क्स स्पेसिफिकली वो पूछ ले ज्यादा मार्क्स के साथ तो आपको मेंशन करना चाहिए वो डॉक्यूमेंट्स कौन से हो सकते हैं। जैसे बुक में उसने ये लिखा तो हुआ कि वो अगले महीने की बैंक स्टेटमेंट में ट्रेस करे।
Yes sir.
हाँ ये ठीक है। बाकी वो केस स्टडी के अंदर अगर स्पेसिफाई करता है किसी भी इशू को, एरर ओमिशन को, तो आपने उसको उसके स्पेसिफिक डॉक्यूमेंट्स के साथ मेंशन करना है। नेक्स्ट, क्योंकि हमें तो नहीं पता, अ, कि वो, अ, बीआरएस में कौन कौन सा एरर या ओमिशन इंक्लूड कर सकता है। ज्यादातर ये होते हैं बैंक चार्जेस हैं, एक्सपेंसेस हैं, इंटरेस्ट है, ज्यादातर ये होते हैं एरर, लेकिन वो कुछ भी कर सकता है। एक केस स्टडी में उसने कह दिया कि, अ, एसेट खरीदा था 25 मिलियन का, उसमें से कैपिटलाइज कर दिया 2.5 लाख का, 25 लाख का खरीदा था, एक जीरो कम कर दिया, और जो डिफरेंस था वो पहले सस्पेंस अकाउंट को क्रेडिट किया, फिर उसके बाद बीआरएस में रिकंसाइलिंग आइटम के तौर पे आ रहा है। अ-, अब ये, अब ये स्पेसिफिक केस है, नॉर्मली बीआरएस में इस तरह की चीज नहीं आती। अगर आप इसमें इस ट्रांजैक्शन को वेरीफाई करेंगे तो कैसे करेंगे? हाँ फिक्स है, उसकी इनवाइस मंगवा लेंगे, पेमेंट देख लेंगे कितने की हुई है, इनवाइस कितने की आई है, फिर ओरिजिनल रिकॉर्डिंग कितने की हुई थी, डिफरेंस ये है, इसकी फिर रेक्टिफाइंग एंट्री प्रपोज कर देंगे।
नहीं। तो बीआरएस में नॉर्मली तो यही प्रोसीजर यूज होंगे जो आपको बुक में लिखे हुए हैं, लेकिन अगर किसी केस स्टडी में कोई स्पेसिफिक ट्रांजैक्शन बता देता है तो आपने उस स्पेसिफिक ट्रांजैक्शन, वो पॉसिबल नहीं है हमारे लिए प्रिडिक्ट करना कि वो किस तरह की ट्रांजैक्शन इंक्लूड कर सकता है, कुछ भी मिला सकता है। लेकिन मेन रूल क्या है, आपने उसको सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स के साथ वेरीफाई करना है, चेक करना है सपोर्टिंग। चलिए अब ये, यही आ गया, ये बल्कि आ गया बीआरएस वाला क्वेश्चन। इसमें आप देखिए नोट्स रिक्वायर्ड, सबसे पहले रिक्वायरमेंट पढ़ लेते हैं। State the audit procedure that should be performed on the above bank reconciliation statement. इस बीआरएस में क्या प्रोसीजर परफॉर्म करोगे? फिर कह रहा है briefly discuss whether the client's year end bank reconciliation provides evidence about receipt and payments cut. अच्छा, ये रिप्रोडक्शन का क्वेश्चन है, ये केस स्टडी वाला क्वेश्चन है। क्या बीआरएस एक कट ऑफ की असर्शन, रिसीट एंड पेमेंट की असर्शन वेरीफाई होती है? बिल्कुल, क्योंकि बीआरएस से इंश्योर हो जाता है कि रेलिवेंट पीरियड की ट्रांजैक्शंस ही हो रिकॉर्ड हो रही हो, जो नेक्स्ट ईयर की ट्रांजैक्शन है वो रिकंसाइलिंग आइटम्स के तौर पे आ रही हो, ठीक है, अगर कोई है तो कट ऑफ तो इसे बिल्कुल वेरीफाई होता है। बीआरएस बनाने से रिसीट्स एंड पेमेंट्स का कट ऑफ वेरीफाई होता है, क्योंकि अगर कोई एरर या ओमिशन हो तो वो रिकंसाइलिंग आइटम के तौर पे आ जाते हैं या एडजस्ट हो जाते हैं। अब हम स्टडी करते हैं इससे रिलेटेड प्रोसीजर्स। पहला कह रहा है you have received copy of the year end bank reconciliation statement from your audit client Harrison Limited, detail of which are reproduced below. अच्छा, जैसे इंफॉर्मेशन है उस हिसाब से तो हम उसको भी एडजस्ट कर लेंगे, लेकिन मैं आपसे साथ ही साथ इसका भी बारे में पूछना चाहता हूं। Balance as per bank statement as at 31 दिसंबर, ये किससे वेरीफाई करेंगे? बैंक स्टेटमेंट से और बैंक कंफर्मेशन लेटर से। शाबाश। एड, अच्छा सबसे पहले सबसे आसान तो भूल ही गया मैं, इसको कॉस्ट करके देखेंगे। शाबाश, किसी ने कॉस्ट करके देखा है, सही है कि गलत? कॉस्ट करके देखा है? चलिए कॉस्ट करके देख लें, या चले बाद में देख लीजिएगा, आप क्वेश्चन को आगे लेके चलते हैं। लेकिन एग्जाम में अगर आया तो आपने एक दफा बीआरएस को कॉस्ट करके जरूर देखना है, क्योंकि कई दफा इसमें कॉस्टिंग एरर भी होता है। पहला इंटरेस्ट को वेरीफाई करने के हवाले से पहला उसमें point, interest on bank overdraft amounting to rupees 750,000 was recorded in the bank statement. However, review of the accounts officer indicated error and HL recorded the correct amount of rupees 510,000 in the bank ledger. यानी बैंक ने गलती से वो कह रहा है कि बैंक ने ज्यादा कर दिया रिकॉर्ड और हमारा असल क्या था 5,10,000, तो जो दोनों का डिफरेंस था वो उसने रिकंसिलिएशन में डाल दिया। अब आप क्या प्रोसीजर परफॉर्म करेंगे इसमें? हाँ, लोन एग्रीमेंट। अब ये अब हमारा असल मकसद ये है देखना कि सही इंटरेस्ट रेट क्या है। अब बैंक नॉर्मली जो होता है, नॉर्मली बैंक गलती नहीं करता। अगर बैंक गलती कर ले तो इसका मतलब है वो तो हर एक क्लाइंट को ज्यादा इंटरेस्ट दे रहा है, वो तो महीने के अंदर बैंकरप्ट हो जाएगा। बैंक का फाइनेंशियल सिस्टम याद रखें बहुत ही सोफिस्टिकेटेड होता है, इसमें गलती नॉर्मली नहीं होती। सबसे ज्यादा जो स्ट्रॉन्ग कंट्रोल्स होते हैं प्रैक्टिस में वो बैंक के फाइनेंशियल सिस्टम के ऊपर होते हैं।
ठीक है, तो इसीलिए हमें कंफर्म करना है कि वाकई फाइव टेन ठीक था कि नहीं। कैसे कंफर्म होगा?
लोन एग्रीमेंट और रिकैलकुलेट
लोन एग्रीमेंट दे उसमें से इंटरेस्ट को रिकैलकुलेट करके दे। ये दो प्रोसीजर आपके हो गए, इंटरेस्ट वेरीफाई हो गया। ठीक है, अगर ये दोनों इसके बाद पांच दस ठीक अमाउंट निकलती है यही, तो फिर ये ठीक है, इसको ये बैंक एरर है, बैंक खुद ठीक करेगा, हमने अपनी कैश बुक में ठीक तो नहीं करना, हमने तो कर लिया है। बाकी के एडजस्टमेंट जो दो चालीस किया ये बैंक ने करनी है, हमने नहीं करनी। चलिए दो प्रोसीजर इसके हो गए, एक एक दो दो प्रोसीजर, एक प्रोसीजर भी अगर लिख देना आप काफी होता है, लेकिन अगर जहन में दो प्रोसीजर और दो लिख दे तो इसमें हमने दो प्रोसीजर क्या लिखे, पहला क्या लिखा, लोन एग्रीमेंट को इंस्पेक्ट किया और दूसरा इंटरेस्ट को रिकैलकुलेट किया, शाबाश। Second, charges reverse by bank on 10 January 2022, note 2। अब नोट 2 क्या है? This represents letter of credit charges which were charge twice by the bank for import of raw material in December 2021। ठीक है, चार्जेस थे, बैंक ने दो दफा डिडक्ट कर लिए, दिसंबर में दो दफा डिडक्ट कर लिए और जनवरी में इसको रिवर्स कर दिया। अब इसमें आप क्या प्रोसीजर परफॉर्म करेंगे? बैंक स्टेट, एक बैंक सब्सिक्वेंट बैंक स्टेटमेंट में देखेंगे क्या ये रिवर्सल आगे के नहीं आगे, ठीक है, और दूसरा कंफर्मेशन, एक भी बहरहाल काफी है। Next third, cash directly deposited in bank by customer to avail 5% discount. Customer ने कैश डायरेक्टली बैंक में जमा करवा दिया, बताइए इसमें क्या प्रॉब्लम है? ये कैश बुक में रिकॉर्ड होना चाहिए, हमने इंश्योर करना है ये बीआरएस में आइटम ना आए बल्कि ये कैश बुक में रिकॉर्ड हो। लेकिन पहले एक और काम भी करना है, एक तो ये इंश्योर करना है कैश बुक में रिकॉर्ड हो, उससे पहले एक और काम करना है, कंफर्म कर लेना है बैंक स्टेटमेंट अपीयर हो रही है कि नहीं। अच्छा सोच के बताइए जरा, ये जो 2,20,000 है ये किस महीने की बैंक स्टेटमेंट में चेक करना है हमने अपीयर होना चाहिए, दिसंबर के नेक्स्ट जनवरी? सोचे बताएं है क्या? कस्टमर ने डायरेक्टली बैंक में पैसे जमा करवा दिए, हमें इतला नहीं मिली, हमने कैश बुक में एंट्री नहीं डाली, बैंक स्टेटमेंट आई, पता चला बैंक का बैलेंस तो बहुत ज्यादा है, फर्क से पता चला कि डायरेक्ट डिपॉजिट है बाय कस्टमर, ये दिसंबर में ही होगा, शाबाश। ठीक है, इसलिए तो रिकंसिलिएशन आइटम के तौर पे आया कि दिसंबर में बैंक स्टेटमेंट में एंट्री हो चुकी है, कैश बुक में नहीं हुई। तो उसमें स्टेप 1 आप चेक करेंगे, ट्रेस करेंगे आइटम दिसंबर की बैंक स्टेटमेंट अपीयर हो रही है कि नहीं, और फिर उसके बाद प्रपोज करवाएंगे कि इसको ठीक करे, वो एंट्री रिकॉर्ड करे, बीआरएस की में आइटम आने के बजाय ये कैश बुक में रिकॉर्ड हो जाए। Next cheque issue to customer not yet presented, unpresent, क्या करेंगे इसमें क्लाइंट से सारे चेक्स की लिस्ट लेते हैं, obtain list of all cheques जिनका टोटल ये 8 लाख बनना चाहिए। और स्टेप नंबर 2 में क्या करेंगे?
पेमेंट अगर हुई है
स्टेप नंबर 2 में क्या करेंगे?
अगर
सब्सिक्वेंट पेमेंट क्या?
क्या मतलब पेमेंट वगैरह
ये क्लियरेंस
क्लियरेंस देखेंगे
कैसे देखेंगे क्लियरेंस? किस मंथ की बैंक स्टेटमेंट में ये आइटम्स आनी चाहिए? Cheque issue to customer not yet presented, दिसंबर में क्या जनवरी में?
जनवरी में नेक्स्ट वाले।
जनवरी में, शाबाश। Fifth, cheque sign but not yet handed over to suppliers. Cheque sign कर दिए हैं लेकिन अभी सप्लायर्स को हैंड ओवर नहीं, ये, ये आने नहीं चाहिए इसमें, इसमें एंट्री नहीं रिकॉर्ड होनी चाहिए। कैश बुक में कब एंट्री आती है? जब उनको पे कर देते हैं।
चेक दे चेक दे देते
चेक दे, चले मेरी काउंटिंग थोड़ी वीक है इसमें, मुझे कंफर्म नहीं है, ठीक है, जैसे ही सही कर रहे हैं ये, मुझे बहुत नहीं पता।
पता नहीं मुझे खुद नहीं
अच्छा चलिए ठीक है, इसको चेक कर लीजिएगा। सोल्यूशन में क्या लिखा हुआ है कि क्या ये, ये handed over to supplier, cheque sign कर दिए हैं, अभी सप्लायर को दिए नहीं, अपने पास है, क्या कैश बुक में एंट्री हो जाती है?
सर ये दो
नहीं होती, पक्का? चलिए फिर इसको रिवर्स करवा दें। नहीं होती क्योंकि बीआरएस में आ रहा है तो इसका मतलब है रिकॉर्डिंग हो चुकी है, रिकॉर्डिंग हो चुकी है तो कैश बुक का बैलेंस कुछ और और बैंक स्टेटमेंट कुछ और है ना, इसको रिवर्स कर देंगे।
सर ये जो सर इसमें फाइव परसेंट डिस्काउंट दो बीस इसको हम कैश बुक में रिकॉर्ड करवाएंगे वरना ना कि यहाँ पे लिखेंगे इसको माइनस।
हाँ जी बिल्कुल, इसको कैश बुक में रिकॉर्ड होना चाहिए क्योंकि कैश आ चुका है बैंक स्टेटमेंट में, बैंक स्टेटमेंट में आ चुका है, पैसे आ चुके हैं बैंक स्टेटमेंट में, हमें कैश बुक को जाहिर अब एंट्री करनी है।
बैंक बैंक डेबिट होगा सर।
ये वो पैसे हैं cash directly deposited in bank जो बैंक दिसंबर के महीने में बैंक में आ चुके हैं,
जी सर। सर कैश बुक क्यों होगी डेबिट?
कैश बुक में आने चाहिए थे।
सर बैंक बैंक में आने चाहिए थे ना कैश बुक तो
भाई एक एंट्री दोनों जगह होती है ना, कैश
बैंक डेबिट और दूसरी तरफ सेल्स क्रेडिट होंगे।
पांच मिनट गए अब। जी भाई बताएं, एक एक एंट्री जो होती है वो कैश बुक में अगर कैश बैंक में हमने जमा करवाया है, कैश बुक में बैंक डेबिट कैश क्रेडिट ये एंट्री भी होनी चाहिए, बैंक स्टेटमेंट में भी आनी चाहिए, तभी हम कहेंगे ना ठीक हुआ है। अब कस्टमर ने डायरेक्टली हमारे दिसंबर के महीने में बैंक में पैसे जमा करवा दिए, क्या ये कैश बुक में भी रिकॉर्ड होने चाहिए? कैश बुक से मुराद क्या ले रहे हैं आप?
सर कैश कैश और बैंक बुक को आप एक ही कह रहे हैं यानी कैश
हाँ कैश बुक ऐसी होता है ना जिसमें कैश की ट्रांजैक्शन भी होती है और बैंक की ट्रांजैक्शन
ठीक है सर वो हमने अलग अलग पढ़ा हुआ।
अलग अलग पड़ा हुआ है, वो two column three column cash book नहीं कंसेप्ट, तो वही तो है, कैश बुक इसी को तो कहते हैं, कैश बुक इसी को तो कहते हैं। आ, आप इसको बैंक बुक कह लें, इसको शायद बैंक बुक भी कहते हैं, बैंक बुक कह लें इसको।
सर सर जो क्रेडिट चार्जेस से डिडक्ट किए हम इस चीज़ को भी चेक करेंगे कि हमने ये तो नहीं कि इम्पोर्ट दो बार की हो इस चीज़ का
जी जी हाँ जी बिल्कुल, जो इंपोर्ट चार्जेस हैं, इंपोर्ट चार्जेस हैं उनकी अमाउंट क्या है ये बिल्कुल हम उसको चेक करेंगे, इस बात को भी चेक। जहां पे हमने ये देखना है कि ना एक ट्रांजैक्शन दो दफा रिकॉर्ड ना हुई हो, एक दफा रिवर्स करनी है, वहां पे उसकी अमाउंट को भी चेक कर लेंगे कि वो जो एलसी चार्जेस रिवर्स हुए हैं वो किस अमाउंट से रिवर्स होने चाहिए। इंटरेस्ट की अमाउंट कंफर्म की है ना हमने एग्रीमेंट से, तो ये जो चार्जेस हैं इंपोर्ट चार्जेस इसकी अमाउंट भी इंपोर्ट एग्रीमेंट से कंफर्म कर लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन सिक्स है जी वॉल्यूम टू का। सबसे पहले रिक्वायरमेंट कह रहे for each of the above independent matter state the audit procedure which may be performed by your audit team और discuss the implication on audit report. पहले प्रोसीजर पूछ रहा है, फिर इंपैक्ट ऑन रिपोर्ट पूछ रहा है। Question six, you are the audit manager in the form of chartered accountants, following independent matters are under your consideration. पहला, in the draft financial statements of Allen Private Limited APL for the year ended June 30 2021, capital work in progress of rupees 100 million related to construction of a new production facility is included in property, plant and equipment. इस साल ही हुआ है ये सारा एक्सपेंस, तो इसका मतलब है कौन से वाला एरिया इन्वॉल्व हो रहा है? सेल्फ कंस्ट्रक्शन। शाबाश। तो अंडरलाइन कर लीजिए आप construction of new production facility, इसको अंडरलाइन कर लें। ये हमें बता रहा है कि कौन सा एरिया है जिससे रिलेटेड प्रोसीजर है। लेकिन आगे देखें कहानी को शायद किसी और डायरेक्शन की तरफ ले जाए वो, लेकिन ये प्रोसीजर तो आगे कहानी जिधर मर्जी लेके जाए, ये प्रोसीजर तो आने ही आने हैं कि कंस्ट्रक्शन किया है। Your team have observed that the last cost incurred on the said facility was on 30 April 2021. However, it was put to use from 1 August 2021 and therefore no depreciation has been charged at year end. एक दूसरा प्रॉब्लम भी है, यूज ईयर एंड के बाद हुआ है, तो क्या डेप्रिसिएशन रिकॉर्ड होनी चाहिए?
अवेलेबल
अवेलेबल फॉर यूज हो तब के जब एक्चुअली यूज हो तब। तो अवेलेबल फॉर यूज कब था? जब लास्ट कॉस्ट इनकर हो गई तब, या कि जब एक्चुअली यूज हुआ तब। देखिए दो चीजें, लास्ट कॉस्ट हुई 30 अप्रैल को, इसका मतलब है हमारा एसेट 30 अप्रैल को तैयार हो गया था। इंडिकेशन दे रहा है इस बात की, क्लियरली नहीं कह रहा कि वो रेडी फॉर यूज था। क्लियर मैसेज आपको पता है देता भी नहीं होता, ठीक है। Partner son was manager, Clear indication तो नहीं उसने दी कि मेजर है, लेकिन उसका ये बताने का मकसद यही था कि अगर वो मैनेजर है तो उसका मतलब मेजर है।
Yes sir. Yes.
उसी तरह यहाँ पे क्लियरली उसने नहीं बताया कि assets complete and available for use कब हुआ, Actual use की डेट बता दी, अवेलेबल फॉर यूज की नहीं बताई।
Yes sir.
लेकिन एक इंफॉर्मेशन क्वेश्चन में है, पता नहीं शायद एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन है कि लास्ट कॉस्ट 30 अप्रैल को लगी, इसका मतलब क्या है? एसेट कंप्लीट हो गया 30 अप्रैल को, तो इसकी डेप्रिसिएशन का प्रॉब्लम है। इसका मतलब है अब इसमें हमने दो एरियाज की तरफ जाना है, एक कंस्ट्रक्शन कॉस्ट, दूसरा डेप्रिसिएशन। डेप्रिसिएशन भाई ठीक है, इसमें एस्टिमेट्स की बात भी करेंगे, रेजिडुअल वैल्यू, अ, लाइफ की बात भी करेंगे, मेथड वगैरह की बात भी करेंगे, कंसिस्टेंट हो, ठीक है। Should start from date when asset is available for use की बात भी करेंगे। तीन चार प्रोसीजर, ज्यादातर प्रोसीजर हम कर रहे होंगे कंस्ट्रक्शन कॉस्ट, ठीक है। अच्छा, बात है impact on report. Impact on report में हमें सिर्फ डेप्रिसिएशन का इंपैक्ट आ सकता है कि सेल्फ कंस्ट्रक्टेड एसेट का भी इंपैक्ट आ सकता है, दोनों आ सकते हैं, दो, दोनों ठीक, वो तो वेरिफिकेशन के बाद पता चलेगा ना। डेप्रिसिएशन तो कंफर्म मिसस्टेटेड है, लेकिन सेल्फ कंस्ट्रक्टेड भी तो मिसस्टेटेड हो सकते हैं। तो इसमें अलग अलग डिस्कस करूं दोनों को इकट्ठा कर दूं? अल्लाह चले अलग अलग कर देते हैं। सबसे पहले सेल्फ कंस्ट्रक्टेड, अगर सेल्फ कंस्ट्रक्टेड फिक्स एसेट्स ठीक रिकॉर्ड हुए
कोई मसला नहीं।
कोई मसला नहीं, और, और आगे अनमोडिफाइड ओपिनियन, और आगे की ऑडिट मैटर आएगा कि नहीं आएगा?
अगर सही रिकॉर्ड नहीं हुए तो अगर नहीं रिकॉर्ड हुआ यस और सही रिकॉर्ड
की ऑडिट मैटर इंक्लूड होना चाहिए कि नहीं?
होगा।
मेरे ख्याल में होना चाहिए, ये बहुत सिग्निफिकेंट है। अच्छा देखिए की ऑडिट मैटर की लिस्ट में कंस्ट्रक्टेड वाला पॉइंट है, है पॉइंट, फिर तो कंफर्म आएगा। नहीं, स्पेसिफिकली उसने लिखा हुआ है खास तौर पे कि आप जजमेंट की बेस पे कह रहे हैं, जजमेंट अप्लाई, जजमेंट के लिहाज से मेरा भी यही ख्याल है कि ऑडिट मैटर आना चाहिए।
होना चाहिए।
सेल्फ कंस्ट्रक्टेड है ये जी, की ऑडिट मैटर में है सेल्फ कंस्ट्रक्टेड, तो सेल्फ कंस्ट्रक्टेड। अच्छा, और अगर, अगर कैपिटल, अगर कैपिटलाइजेशन ठीक नहीं है, है भाई की ऑडिट मैटर आएगा, आएगा। अच्छा, और अगर कै-, ये तो उस वक्त हो गया जब आएगा जब कैपिटलाइजेशन ठीक हुई हो, अगर कैपिटलाइजेशन ठीक नहीं हुई तो मिस स्टेटमेंट है, इफेक्ट मटीरियल है, उसने चूंकि अमाउंट्स नहीं दी इसलिए हम एज्यूम कर लेंगे ये लिहाज से नहीं दी अमाउंट,
इफेक्ट
डी है sir, one point सिक्स सेवन
हाँ हंड्रेड, तो जितना लेकिन उसमें कैपिटलाइजेशन एरर होगा, हम अजम्पशन की बेस पे बात कर रहे हैं ना, अगर आइडेंटिफाई हुआ क्लियरली, तो उसने नहीं बताया कि इतने की मिस स्टेटमेंट हो चुकी है, क्लियरली बताया होता हम भी क्लियर मटीरियलिटी लेवल से कंपेयर करते हैं।
हो जाए मेडिकल चेक सही
हाँ जी, तो जितना आइडेंटिफाई होगा, अगर मटीरियल है क्वालिफाइड, परवेसिव है तो एडवर्स।
एडवर्स
Sir included in property plant and equipment से क्या मुराद है? ये नॉन करंट एसेट्स में आ रहा है या
हाँ जी, ये नॉन करंट एसेट में आ रहा है, included in property plant equipment का मतलब ये है, ठीक है, कि कंप्लीट हो गए नॉन करंट एसेट में, पहले सी डब्ल्यू ए पी में होता है। अच्छा, दूसरा अगर डेप्रिसिएशन गलत है, डेप्रिसिएशन बल्कि गलत है, कितनी अमाउंट से, इसकी हेडिंग लहदा दे देंगे।
सर ये
अब इसमें हम मटीरियलिटी लेवल कैलकुलेट कर सकते हैं, मटीरियलिटी लेवल 150 की बेस पे कैलकुलेट करें,
Seven point seven five, seven point five
7.5 million है, डेप्रिसिएशन कितनी आती है 1.67, तो ये इमटीरियल हो गया, तो ये डेप्रिसिएशन की वजह से फिर अनमोडिफाइड ओपिनियन होगा।
one point six seven.
अच्छा, यहाँ पे नोट कीजिए, हम दोनों मिस स्टेटमेंट्स को अलग अलग डिस्कस कर रहे हैं, कैपिटलाइजेशन को अलग और इसको अलग डिस्कस कर रहे हैं।
यस और इसको
इससे पहले शायद एक और भी क्वेश्चन था जिसमें इसी तरह था, एक पार्ट के अंदर दो मिस स्टेटमेंट थी, एक ही अमाउंट दी थी, एक ही नहीं थी, हमने उनको अलग अलग डिस्कस किया था। इससे पहले कोई क्वेश्चन था, कौन सा था, किसी स्टूडेंट को याद है कौन सा क्वेश्चन था? क्वेश्चन नंबर 1, हाँ क्वेश्चन नंबर 1 स्टूडेंट ने बोला है कि इसमें डेप्रिसिएशन, हाँ इंपेयरमेंट भी थी और इन्वेंट्री वाला मसला भी था, शाबाश शाबाश। तो हमने इस सिचुएशन में क्या करना है, दोनों को अलग अलग, वैसे नॉर्मली वो ए वन टू थ्री इस तरह करता है, लेकिन अगर एक सिचुएशन के अंदर भी उसने दो इश्यूज जैसे मैंने आपको बताया था वो कर रहा होता है एक तीर से दो शिकार, तो हमने दोनों को वन बाय वन डिस्कस करना है। क्या ये अप्रोच मैंने आपको सिखाई है? एक सेकंड, ये सबसे पहले मैं आपको शायद सिखाई थी, ये खासतौर पे लीगल रिक्वायरमेंट्स में हमने प्रैक्टिस की थी इसकी, spouse is share holder and executive, तो आप उधर भी एतराज करते होते थे सर जब इधर डिस्क्वालीफाइड होगी तो दूसरा इशू डिस्कस करने की क्या जरूरत है, उधर चाहे क्वालिफाइड भी हुआ है तो डिस्क्वालीफाइड। लेकिन मैंने क्या बताया था, क्वेश्चन करने का एक तरीका होता है। उसी तरह यहाँ पे आप सर सेल्फ कंस्ट्रक्शन में अब, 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 अब तो क्वालिफाइड अगर हो भी गया, इधर तो अनमोडिफाइड है, उधर अगर क्वालिफाइड है तो ओपिनियन तो क्वालिफाइड ही आएगा। सेल्फ कंस्ट्रक्टेड में आप कह रहे हैं कि अगर मिसस्टेटमेंट हुई मटेरियल तो इफ क्वालिफाइड, तो नीचे साथ ही कह रहे हैं अनमोडिफाइड, तो वो क्यों कह रहे हैं? अलग अलग है, क्वेश्चन करने का तरीका का है, ठीक है। अच्छा, मुझे सोल्यूशन का नहीं पता वो किसके मुताबिक हुआ हुआ है, मैं सोल्यूशन जब क्लास में डिस्कशन करा रहा हूँ तो सोल्यूशन भूल चुका होता हूँ, लेकिन आ, क्लियर कर लिया करिए अगर आपको कोई फर्क नजर आए तो। होगा इसी तरीके से, शायद मैंने किया नहीं होगा, यहाँ हेडिंग देके अलग नहीं किया होगा, मेरा ख्याल है। है हेडिंग देके फिर सही, बिल्कुल सही काम किया है, शाबाश, ये शाबाश मुझे, ये मुझे शाबाश। आगे चलते हैं जी, नेक्स्ट कैफे। आज आपका टर्म टेस्ट कौन सा है? Are to का। अच्छा, Cafe Elixir Private Limited CL operates a chain of cafes in Pakistan. Before the year end, a large number of customer complained about food poisoning. अच्छा, ये शायद आपने नहीं किया हुआ, लेकिन आपकी जजमेंट में चेक करना चाह रहा हूँ। Food, large number of customer complained about food poisoning, possibly as a result of eating at the cafe. Some of the customer have taken legal action against CEL and out of court settlement with these customers is under process. No information has been provided in this regard in the draft financial statement. अच्छा, पहले, पहले इसमें मुझे नंबर ऑफ इश्यूज बताइए कितने हैं जिनको आपने डिस्कस कर। सबसे पहले प्रोविजन फॉर लीगल केस, उसमें आप लॉयर के साथ कम्युनिकेशन करेंगे, आउट ऑफ कोर्ट सेटलमेंट देखेंगे सब्सिक्वेंटली हुई या कि नहीं हुई। ये हो गया लीगल केस, पहला इशू हो गया लीगल केस, एग्री करते हैं? कोई दूसरा इशू है?
गोइंग कंसर्न गोइंग कंसर्न
दूसरा इशू है इन्वेंट्री, कि फूड पॉइजनिंग तभी होती है जब कोई ऐसी इन्वेंट्री इस्तेमाल कर लें जो एक्सपायर्ड होगी। नॉर्मली ये रीजन होती है ना, ठीक है। अगर मसाला वगैरह तेज हो वो तो फौरी पता चल जाएगा, वो तो कस्टमर कहेगा ले जाओ भाई इसको वापस, ठीक है। इसका मतलब कोई मटेरियल सही क्वालिटी का नहीं था। तो दूसरी प्रॉब्लम क्या हुई इसमें? इन्वेंट्री। पहली थी लीगल केस, दूसरी इन्वेंट्री, तीसरी प्रॉब्लम भी है कोई? गोइंग कंसर्न। याद रखें पाकिस्तान में तो प्रॉब्लम कोई इतनी खास नहीं होती, बाहर के मुल्क में उनके कुत्ते को भी जख्मी कर देना, वो सारे के सारे ऑपरेशन आपके डिसकंटिन्यू कर सकते हैं। लीगल एनवायरनमेंट फॉरेन कंट्रीज में बहुत स्ट्रिक्ट है, और पाकिस्तान में भी बाज़ औक़ात अखबारों में अगर खबर आ जाए तो कुछ अरसे के लिए ही सही, कम अज़ कम ऑपरेशन को ख़त्म कर दें, दुकानें बंद करा देते हैं ताकि अवाम का गुस्सा ठंडा हो जाए, बाद में देखा जाएगा। तो बताइए क्या अखबारों में खबर आ गई कि ये खाना खा के तबीयत खराब हो गई, क्या ये गोइंग कंसर्न की इंडिकेशन हो सकते हैं? बिल्कुल हो सकते हैं। गोइंग कंसर्न की कंडीशन में कहीं पे हमने पढ़ा था ये कंडीशन, लीगल एक्शन पढ़ा था। तो गवर्नमेंट चूंकि ज-, अ-, अगर किसी भी कंपनी की किसी भी प्रोडक्ट या सर्विस से लोगों को नुकसान पहुंच रहा हो, गवर्नमेंट डेफिनेटली लीगल एक्शन लेती है। लाइसेंस भी कैंसिल हो सकता है, बिल्कुल। ये गोइंग कंसर्न इश्यूज का मतलब यही था। चलिए जी, नेक्स्ट क्वेश्चन सेवन है जी।
चले नहीं, इस, इस हफ्ते, इस हफ्ते जैसे आप कहेंगे मैं वैसे, लेकिन फिर इसके बाद, इसके बाद मेरी चलनी है, ठीक है। च-, चलिए, छुट्टी नहीं कोई मिल सकती आपको, माजरत, छुट्टी नहीं, ये, ये मेरे कंट्रोल में नहीं है। आपने क-, हमने, मैंने खुद से डिसाइड कर लिया कि थोड़ा, आ, आँच धीमी कर देनी है, आपने कहा थोड़ी सी जल्दी छुट्टी दे दे कुछ मिनट, मैंने कहा ठीक है कोई प्रॉब्लम नहीं। आज का लेक्चर यहाँ ख़त्म करते हैं हम, अल्लाह हाफिज़।